जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो आज के लेक्चर में फ्रेंड्स हमने UP POLICE के लिए gk & GS की क्लास लिए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर लेक्चर अच्छा लगेगा तो लास्ट में आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन, वैदिक काल में निम्नलिखित में से किस अनाज के लिए व्रीहि शब्द का प्रयोग किया गया था? किया गया था, यहाँ पे ये गलत है तो यहीं तक है, किया गया था। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, आप लोग बताइए। जौ के लिए, मक्का, चावल, गेहूं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चावल। ठीक है फ्रेंड्स, अब वैदिक काल में और कौन-कौन से फसल थे जिसके बारे में अनेक नाम रखा गया? तो जैसे वैदिक काल में जौ था तो उसके लिए यौ था, क्या था? यौ था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है उड़द, उड़द के लिए माड़ था, क्या था? माड़ था। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद नेक्स्ट क्या है? मूंग, तो मूंग के लिए मुगद था, क्या था? मुगद था। उसके बाद गेहूं के लिए गोधूम था, क्या था? गोधूम था। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान बुद्ध वंश के संस्था शासकों द्वारा शासित था? तो बुद्ध वंश के शासकों द्वारा शासित कौन सा था, आप लोग बताइए। तो इसका सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कपिलवस्तु। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, सोम ऋग्वैदिक युग के नर देवता के देवता थे, यानी सोम ऋग्वैदिक युग के नर देवता पौधों के देवता थे, आंधी तूफान के या ज्वालामुखी या युद्ध के। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? क्वेश्चन आप लोग जल्दी से इसका आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पौधों के। ठीक है, इनको फ्रेंड्स ये तो पौधों दिया, लेकिन ये वनस्पति यानी वनस्पति पौधों में आता है, इसलिए हम कह सकते हैं सोम वनस्पति अर्थात पौधों के देवता थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। निम्नलिखित में से किस वास्तुकारक ने राजा बिंबिसार के महल को बनाया? तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका आंसर आप लोग जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए इसका आंसर। हाँ, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, महागोविंद ने। ठीक है फ्रेंड्स, इन्होंने राजा बिंबिसार के महल को बनाया था। अगला क्वेश्चन, प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजिरिस किस भारतीय राज्य में स्थित है? ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर क्या होगा? आप लोग क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल। ठीक है, ये मुजिरिस केरल राज्य में स्थित है। अब बताइए ये मुजिरिस किस के लिए प्रसिद्ध था? तो इसका सही आंसर बताइए आप लोग क्या होगा, मुजिरिस किसके लिए प्रसिद्ध था?
तो इसका हो जाएगा मुजरिस केरल राज्य के मालाबार, ठीक है, मालाबार तट पर स्थित एक प्राचीन समुद्री बंदरगाह है। प्राचीन समय में यह दक्षिण भारत था तथा मिस्र, यूनान, रोम के मध्य मसाले के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। यानी मुजरिस मसाले के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये केरल राज्य में स्थित है और ये मुजरिस मसाले के लिए जाना जाता था, यानी यहाँ से विदेशों में मसाले का निर्यात किया जाता। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड्स।